स्वागत है how can I help YouTube channel में। तो दोस्तों Delhi University की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है। देखिए फोर्थ ऑफ जून 2020 को एक नोटिस पब्लिश हुआ है, जहां पे Delhi University की तरफ से ये जानकारी दिया गया है Undergraduate का first year and second year का लगभग थ्री लैक्स प्लस जितने भी सारे स्टूडेंट हैं इन लोगों को प्रमोट कर दिया जाएगा। और जो सब postgraduate के लगभग ट्वेल्व थाउजेंड प्लस स्टूडेंट हैं इन लोगों को इस कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन पे सभी स्टूडेंट का सेफ्टी के चलते social distancing को मेंटेन करते हुए पेन एंड पेपर के द्वारा जो एग्जामिनेशन का होता था इतना दिनों से, इसे लेना पॉसिबल नहीं हो रहा। तो कैसे स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा, यहाँ पे देखिए ये जो नोटिस है, नोटिस अगर आप लोग चाहे तो डाउनलोड करना, तो मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक डाल देंगे। यहाँ पे क्या चीज़ बताया गया है देखिए, student of intermediate semester year the grading of the student could be composite of 50% marks on the basis of the pattern of internal evaluation, assignment based evaluation adopted by the university, colleges, faculty, center, mm, wherever applicable, and the remaining 50% marks can be awarded on the basis of, uh, basis of performance in the previous semester. तो जितने भी सारे इंटरमीडिएट के first year second year के undergraduate and postgraduate के first year के लगभग ट्वेल्व थाउजेंड प्लस जितने भी सारे स्टूडेंट थे, इन लोगों का फिफ्टी परसेंट इंटरनल के बेसिस पे इंटरनल जो असाइनमेंट दिया जाएगा उनका नंबर, और पिछले वाला सेमेस्टर जो था इसका परफॉर्मेंस के बेसिस पे फिफ्टी परसेंट नंबर देके आप लोगों को प्रमोट किया जाएगा। ये चीज़ मैं कोई अपने मन से नहीं बता रहा, ये official Notice है। देखिए आप लोग चाहे, मैं बार बार बोल रहा, Delhi University का ऑफिशियल साइट से ये नोटिस मुझे मिला है। आप लोग अगर चाहे वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे लिंक है जहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और एक चीज़ दोस्तों, आप में से जो सभी का पिछले वाला सेमेस्टर में अगर सपोज आप लोगों का सप्ली आया है या फिर आप लोग सेमेस्टर अटेंड नहीं कर पाए तो कब क्या होगा, उन सभी स्टूडेंट के लिए क्या होगा। देखिए, for student of intermediate semester terms having no previous performance, पिछले वाला परफॉर्मेंस का अगर आपके पास कोई भी नंबर नहीं है तो आपको hundred percent assignment based evaluation लिया जाएगा। आपको इंटरनल असाइनमेंट के बेसिस पे आपको होम बेस्ड असाइनमेंट दिया जाएगा, जिसके ऊपर आप परफॉर्मेंस के ऊपर आपको नंबर दिया जाएगा। और ये सिर्फ जो रेगुलर है उन लोगों के लिए नहीं है। यहाँ पे देखिए School of Open Learning, और यहाँ पे देखिए दिया गया है Non Collegiate Women's Education Board N C W E B के नाम से और SOL के नाम से जो जाना जाता है, इनकी तरफ से भी यही सेम डिसीजन है। यहाँ पे देखिए और भी डिटेल्स में बताया गया है, अगर आप लोग चाहे तो इसको चेक करना। बात एक ही है, अभी MAKAUT University, बंगाल का MAKAUT University क्या करेगा, MAKAUT क्या Delhi University की तरह हर एक जो इंटरमीडिएट का जितना भी सारे स्टूडेंट है इन लोगों को प्रमोट करेगा पिछले वाला सेमेस्टर और इंटरनल असाइनमेंट और परफॉर्मेंस के ऊपर बेसिस पे नंबर देके, या Exam कंडक्ट करेगा। बेसिकली देखिए एक न्यूज़ उठ के आ रहा है, मैं जस्ट थोड़ा सा इसका बता सकते थोड़ा सा आवाज़ मैं पहले से आप लोगों को दे रहा हूँ इन्फॉर्मेशन। MAKAUT का जो इंटरनली सॉफ्टवेयर को डेवलप किया गया है, यही सॉफ्टवेयर के द्वारा MAKAUT Exam लेगा। MAKAUT का हर एक एफिलेटेड कॉलेज में उसे इंस्टॉल किया जाएगा। और एक चीज़ दोस्तों, आप लोगों का जो इसके बाद ये साल तो जो हो रहा हो रहा है, मगर इसके बाद से भी आप लोगों का ऑनलाइन पे ही Exam लेने के लिए सोचा जा रहा है। और थर्टी फर्स्ट में भी ट्वेंटी नंबर्स आपको कंपलसरी रहेगा सभी के लिए, टोटल सेवेंटी नंबर्स का और 1.5 आवर्स का टोटल डेढ़ घंटे के अंदर आपको Exam कंडक्ट करने का न्यूज़ आ रहा है। मगर हाँ, अभी भी ऑफिशियली MAKAUT की तरफ से कोई भी ऑफिशियल डिटेल्स नहीं आया। मैं जस्ट आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास आया था तो मैंने जस्ट आप लोगों को शेयर किया, मगर इसे कोई भी सीरियस में मत दीजिए, हो सकता है मैं ही बोल रहा हूँ। फिलहाल देखिए Delhi University की तरफ से ये डिसीजन लिया गया है, Delhi University का ये official Notice है, यहाँ पे ये अपडेट है, मैं आप लोगों के सामने उठा के रखा। अगर आप लोग फ्यूचर में भी हर एक अपडेट पाना चाहते हैं एजुकेशन रिलेटेड तो चैनल को SCBRIBE करना मत भूलिएगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग आप लोगों का क्या ओपिनियन है कमेंट करके बताइएगा। Thank you.